नाम लेकर पुकारा मुझे, महिमा से मुझको भर दिया। करुणा भलाई, करुणा भलाई तेरी
सदा रहेगी मुझ पर, तेरी विश्वास योग्यता देखूंगा मैं उम्र भर। मैं हाथ उठाकर गाऊंगा, यीशु तेरा नाम रहे ऊंचा।
मैं हाथ उठाकर
गाऊंगा, यीशु तेरा नाम रहे ऊंचा। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं DISCIPLESHIP क्या है, और चाहे सेवा में आना उसका पहला कदम क्या है जिसको आप पार करके आए हो। सबसे पहले चेलापन मूल्य मांगता है, कीमत मांगता है, कीमत मांगता है। आप कीमत क्या चुकाते हो? प्रभु ने कहा जो कोई अपना सब कुछ छोड़ के मेरे पीछे ना आए वो मेरे योग्य नहीं है। ओके, आप त्याग के आए हो कुछ ना कुछ। कौन कुछ ना कुछ किसको गवाही दे रहा है? विवेक, मैं कुछ त्याग के आया हूं, हाथ उठाएं। बहुत मुश्किलों को सामना करके आए हो। कोई टीचर की छुट्टी लेके आया, कोई बॉस से मुश्किल से डांट खा के छह छुट्टी लेके आया, कोई परिवार डांट खा के मना के उन्हें कैसे बात करूं। तो सेवकाई मूल्य मांगती पहले, और फिर सेवकाई आपको अभिषेक देती है, जो मूल्य उसके सामने कुछ भी नहीं रहता जब अभिषेक आएगा आपके जीवन में। हालेलुया। वो गाने का अभिषेक हो सकता है, बजाने का अभिषेक हो रहा है कि तुम बजा रहे हो और कोई आत्मा से भर रहा है, तुम गा रहे हो कोई आत्मा से भर रहा है। आराधक का एक कितना बड़ा रोल है। आप कहते हैं मुझे तो सबको पास्टर बनना है बस। जो एक बड़ा पास्टर ले हैंड करके वचन देके हीलिंग करता है, आपको पता है वो अपने पर्सनल प्रेयर रूम में किसी आराधक के भजन को लगा लगा के आत्मा से भरता है और फिर आपके पास आता है। आराधक का कितना बड़ा रोल है। हालेलुया। इसीलिए हर एक को अलग अलग सेवकाई है। सब इस फीलिंग से नहीं आए कि मुझे जाके लंगड़े चलाने हैं, और सबको ये फीलिंग रखनी भी नहीं है। आपको ये कहना है अगर आप चेलेपन में आए हो, खुदा जो तेरी मर्जी है वो मेरे जीवन में पूरी हो। अगर तुझे मुझे चर्च में बाथरूम साफ करवाने पांच साल तो तुम वो करा। तो DISCIPLESHIP आपको वो बुलाहट प्राप्त करनी है जो इसके लिए आपको चुना है खुदा ने। तो अभी DISCIPLESHIP मांगती है मूल्य, सेवकाई मांगती है मूल्य। पतरस को कहा जाल छोड़, अलीशा का अलीशा ने अपने बैल बलि किए, अपना बिजनेस खत्म किया, चल पड़ा। नेहेमिया ने अपने आरामदायक कुर्सी, बड़ी पोस्ट पे, बड़ा बिजनेसमैन, बड़ी पोस्ट पे था, छोड़ के, एसी रूम छोड़ के धक्के खाने के लिए और मौत के धक्के खाने के लिए गया। उसकी तुम फिल्म देखो, तुम्हें हिल जाओगे तुम, इतना डर के नीचे बंदा था, फिर भी निकल आया खुदा के काम को करने के लिए। तो सेवकाई अगर आप देखें, मत्ती ने अपना सब टैक्स कलेक्टर था, सारा अपना पैसा छोड़ा, बड़ी पोस्ट पे था और यीशु के पीछे चल पड़ा। सेवकाई मूल्य मांगती है और इसीलिए आपको उस मूल्य से गुजरने दिया।
ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਮਨ 'ਚ ਇਹੀ ਸੋਚਦੀ ਸੀਗੀ ਕਿ ਮਤਲਬ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਸ਼ਿਓਰਿਟੀ ਨਹੀਂ ਸੀਗੀ। ਮੈਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੇ ਲਈ ਕਰਨਾ ਚਾਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਪਰ ਮੇਰੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ ਸੀਗੀਆਂ ਕਿ ਮੈਂ ਕੀ ਕਰਾਂ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਲਈ। ਔਰ ਸ਼ਾਇਦ ਮੇਰੇ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹੀ ਸੀਗਾ ਕਿ ਕੋਈ ਐਦਾਂ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਹੋਵੇ, ਪ੍ਰਭੂ ਮੈਨੂੰ ਉਹਦੇ ਲਈ ਤਿਆਰ ਕਰੇ। ਔਰ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਪਲੇਸ ਦਿੱਤੀ ਇੱਥੇ ਆਉਣ ਦੇ ਲਈ। ਔਰ ਮੈਂ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਲਈ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ, ਪਹਿਲਾਂ ਹੀ ਪ੍ਰਾਰਥਨਾ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ ਕਿ ਪ੍ਰਭੂ ਕੋਈ ਐਦਾਂ ਦੀ ਪਲੇਸ ਨਹੀਂ ਜਿੱਥੇ ਮੈਂ ਜਾ ਕੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਨਿਖਾਰ ਸਕਾਂ। ਔਰ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਬੱਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਰਹੀ ਸੀ ਔਰ ਮੈਂ ਇਹੀ ਪ੍ਰੇਅਰ ਕਰੀ ਜਾਂਦੀ ਸੀ, ਪ੍ਰਭੂ ਬਸ ਮੇਰੀ ਨਹੀਂ ਬਲਕਿ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਪੂਰੀ ਹੋਵੇ, ਜੋ ਤੂੰ ਚਾਹੇ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ 'ਚ ਉਹੀ ਹੋਏ। ਔਰ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਆਈ ਔਰ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਅੰਦਰ ਐਂਟਰ ਹੋਈ ਔਰ ਮੈਨੂੰ ਐਦਾਂ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਇੱਕ ਬੂੰਦ ਆਕਾਸ਼ ਤੋਂ ਡਿੱਗੀ ਆ ਔਰ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਲੋਹੇ ਦੀ ਜੰਜੀਰ ਸੀਗੀ, ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਸੀਗੀ ਔਰ ਉਹ ਰੈੱਡ ਕਲਰ ਦੀ ਸੀ। ਜਦੋਂ ਉਹ ਬੂੰਦ ਉਸ ਜੰਜੀਰ ਉੱਤੇ ਡਿੱਗੀ, ਉਹ ਉਸ ਬੂੰਦ ਨੇ ਜੰਜੀਰ ਨੂੰ ਤੋੜ ਦਿੱਤਾ। ਤੇ ਜਦੋਂ ਵੀ ਮੈਂ ਐਂਟਰ ਹੋਈ, ਜਦੋਂ ਪਾਪਾ ਜੀ ਇੱਥੇ ਆਏ, ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਬਹੁਤ ਛੂਹਿਆ। ਮੈਂ ਪ੍ਰਭੂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੀ ਹਾਂ ਕਿ ਮੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ ਸੀ ਇਹਦੇ ਲਈ।
हालेलुया।
वंडरफुल।
मैंने यहाँ आने से पहले पापा जी, मैंने दो दिन तक यहाँ सोया नहीं है ढंग से, और मैं पूरी रात जगता था, बहुत एक्साइटमेंट था यहाँ पर आने के लिए। लेकिन उस बीच यहाँ पर आने के लिए मुझे बहुत से रुकावटें आई। मेरे पास पैसा नहीं होता था, पैसे का अरेंजमेंट भी नहीं हो रहा था, और होने के बावजूद भी वो कहीं से ही कहीं से ही चला जाता था। तो मैंने पैसे के पैसों को लेकर यहाँ पर बहुत से फेजेस मैंने झेले हैं। और यहाँ आने के बाद मैंने और एक चीज़ देखा कि जब पापा जी ने प्रेयर चालू किया, पवित्र आत्मा सभी के अंदर आए, तो मुझे जब पवित्र आत्मा ने फर्स्ट टाइम छुआ तो मैंने अपना लाइफ में रियलाइज़ किया, मैंने जब से बीस से उन्नीस साल के एज में मैच्योरिटी हासिल की थी, तब से मैं कभी रोता नहीं था। मैं हमेशा स्ट्रगल करता था लाइफ में, बहुत स्ट्रगल करता था, कभी भी अपने दुख तकलीफ़ को किसी को बताता नहीं था। लेकिन लाइफ में पहली बार ऐसा मेरे साथ हुआ कि मैं प्रभु के बीच आज फूट फूट कर रोया और पापा जी ने मेरा नाम लिया राज कटरे करके, तो मैं और हैप्पी हुआ कि खुदा ने कहीं ना कहीं मुझे जानते हैं, आज मुझे खुदा जानता है। ये मेरे लिए बहुत बिलीव की बात है। Thank you so much.
तारीफ करो खुदा की जोर से।